तो दोस्तों, क्या आपके मोबाइल फोन में भी camera open nahi ho raha hai? जब भी आप अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं कि आपका बैक कैमरा भी ओपन नहीं हो रहा है, जब भी आप कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं तो आपके सामने इस टाइप की ब्लैक स्क्रीन आ रही है, तो ऐसे में आपके मोबाइल phone ka camera open nahi ho raha hai. तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो में आपको कैसे इस प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूं 101% लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या रेडमी का फोन हो, तो आज की इस वीडियो में आपको तीन एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूं अभी दो मिनट के अंदर अंदर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहली सेटिंग क्या करनी होगी, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देना होगा, अनइंस्टॉल कर देना होगा। तो दोस्तों, कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। तो दोस्तों, क्या होता है ना कि कभी कभी हम अपने प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि ब्यूटी प्लस आ गया, एचडी कैमरा आ गया, क्योंकि प्ले स्टोर के कैमरा में हमें छोटे मोटे अच्छे फिल्टर दिए रहते हैं, तो उन चक्करों में प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल करते हैं, तो उनके थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, पहली सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। तो दोस्तों, ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर पहला नेटवर्क एंड इंटरनेट का, दूसरा कनेक्टेड डिवाइस का, तीसरा एप्स एंड नोटिफिकेशन का। तो यहाँ पर मुझे तीसरा ऑप्शन आ रहा है एप्स एंड नोटिफिकेशन, तो हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके सामने भी ऐप्स कुछ इस तरीके से खुल के आ जाएंगी। अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में ओरिजिनल कैमरा को ले लेना है। जैसा कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में ही बताया, डुप्लीकेट कैमरा को आपने डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। तो दोस्तों, कहाँ गया मेरा कैमरा? तो ये आ गया कैलेंडर के नीचे कैमरा, तो मैं कैमरा पर क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही आप भी कैमरा पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा notification, permission, storage and cache, mobile data and wifi, advance. तो आपको स्टोरेज एंड कैची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड कैची के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर कैची का। तो यहाँ पर आपको पहले क्लियर कैची करना है। तो जैसे ही आप क्लियर कैची करेंगे उसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो इतनी सेटिंग करने के बाद आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो फोर स्टॉप को ओके करने से बेनिफिट होगा, जो भी आपके कैमरा में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो जैसे ही आप फोर स्टॉप करेंगे उसके बाद आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे आपको वापस एक स्टेप बैक आना है। तो यहाँ पर आ जाएंगे हम वापस से मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो ये आ गई दो सेटिंग। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन का जो भी आना वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर का। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा मेरे पास एक रियलमी का डिवाइस है, तो मुझे यहाँ पर रिस्टार्ट का आइकन दिख रहा है। तो हो सकता है आपके पास रियलमी छोड़कर सैमसंग, वीवो, टेक्नो, इन्फिनिक्स या किसी तीसरी कंपनी का डिवाइस हो तो आपको रिस्टार्ट की जगह रिबूट का आइकन दिख रहा होगा। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा तीसरी सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन में एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना लास्ट पर। तो मैं आपको बताऊंगा रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा जरा बराबर डिलीट नहीं होगा। आपके मोबाइल फोन में डेटा तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे आप इसको रिस्टार्ट या रिबूट मारेंगे तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने से सिर्फ आपकी सेटिंग रिसेट होने वाली है। तो जैसे आप रिस्टार्ट या रिबूट मारेंगे तो रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद जैसे आपका मोबाइल फोन खुद ही वापस से बाद में ओपन होकर आ जाएगा। तो ओपन होकर आने के बाद अब हम चेक करने वाले क्या हमारे मोबाइल फोन के बैक कैमरा की प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। तो उसको चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन करना है। तो जैसे ही आप कैमरा को ओपन करने जाएंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ करेंगे तो यहाँ पर आपको दूसरी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे आप दूसरी परमिशन को अलाउ कर, अलाउ कर देंगे तो अब यहाँ पर आएगा अल्ट्रा वाइड एंगल मोड। तो आपको डब्बे के सेंटर में क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए आपके मोबाइल phone ka camera open होकर आ गया। यहाँ पर ये मैंने हाथ की पिक भी ली, ये भी अभी मैं आपको हाथ की पिक दिखाऊंगा जो मैंने अभी यहाँ पर क्लिक किया। तो दोस्तों ये देखिए मेरे उंगलियों की पिक आ गई। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो अपने कैमरा की बैक प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.